प्राप जानकारी के नुसार फिर्यादी शिबम भालेराव ये अपनी गाड़ को छोड़ने के लिए मानका पर रिंगरोड यहाए चिस्तोरान वहाद 32 सवार आरोपी आये और फिर्यादी के साथ वाद विवाद करने लगी इस बीच आरोपियों ने फिर्यादी को गंभीर जकमी कर उसका पर्स चुरा कर वहाँ से भाग निकले इस मामले में पुलिस को जैसे ही जानकारी मिली, वैसे ही पुलिस ततकाल घटना सतर पर भौची पुलिस के एक टुकडी ने फिर्यादी को अस्पताल में भरती कराया तो वही दूसरी टुकडी ने पाथ 6 घंटे की भीतर ततकाल कारवाई करती हुए आरूप्यों को किरफतार करने में कामियाबी हासल की इस संदर में वरिष्ट पुलिस रिक्षक वैजेंती मंडव धरे ने अधिक जानकारी सांझा की देविटसन के बाजुमेन का साइड था वहां पे वो गाड को छोड़ने आये थे उसी रात जो तीन बाइक सवार आये है और उन्होंने उनको तुम लोग कौन हो और तुमारे पास क्या है निकालो ऐसे बोलके उनको धमकाया और उनका पर्स और मोबेल चिनके उनको हाता प पहुच गए उनको फिर्यादी जो जक्मी थे उनको फॉस्पिटल लेके गए अलेक्सिस में और उनका इलाज किया और इसी कॉल पर हमारे जोंटु मैडम एसीपी सवधर मैडम स्पाट पर पहुच के हमने सारे उस तपास के अनुशन से मार्गदर्शन किया और उसी अलग अलग जगर से हमने उनको तावे में लिया है तीनों आरोपी जो है वो रेकार्डिड है एक का नाम राजेंद्र उर्पर राजू कपिल सिंग ठाकूर इसकी एज है 22 साल यह माड़ा कॉलनी जरीपटका में रहता है दूसरा जो है संजय उर्पर संजय बल्लू निर्म इसकी जो है 23 साल है यह यह भी जरीवटका में रहता है तिसरा है कि immigrant Harry Mac proposition इसकी भी एस 23 है तीनों आरोपी के ऊपर अलग अलग गुने इसी प्रकार के गुने दाखल है एक के ऑफर साथ गुने है एक के ऊपर पाँ है और एक तीनों आरूप пон अटक किया है और उनसे 31,200 रुपए का जो हुद्यमाल है बाइक, मोबाइल और पैसे ये रिकवर किये हैं इस सभी इसमें हमको वरिष्ट का भौती महत्पुपुर्ण मारगादशन मिला है हमारा जोड़ी भी पतक हैमान का पूर का इन पतक ने बिट मार्शल्स ने भौती उलेक निया कामगिरी की ह और इस तरीके से हमने तीनों आरुपई को 6-6 गंटे के अंदर में आरुपई को अरेस्ट किया कर दो